गुरु बिन ज्ञान न उपजे, गुरु बिन मिले न मोक्ष, गुरु बिन लाखे न सत्य को, गुरु बिन मिटे न दोष। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali. गुरु पूर्णिमा हम 13 जुलाई 2022 को मना रहे हैं। इस दिन करें गुरुवेश्वर साधना और पाएं सदगुरुदेव का आशीर्वाद। गुरु सर्वेश्वर का साक्षात्कार करवाकर शिष्य को जन्म मरण के बंधन से मुक्त कर सकते हैं। इसीलिए संसार में गुरु का विशेष महत्व है। जैसे ज्ञान विज्ञान के बिना मोक्ष नहीं हो सकता है, उसी तरह गुरु से संबद्ध हुए बिना ज्ञान की प्राप्ति नहीं हो सकती है। गुरु अपने शिष्य के अज्ञानता रूपी अंधकार को दूर करने के लिए उपदेश रूपी चिराग जलाते हैं और इसकी रोशनी के पथ पर चलकर शिष्य को आत्मज्ञान की प्राप्ति होती है। गुरु पूर्णिमा के विशेष पावन पर्व पर आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र में विद्वान पंडितों द्वारा आपके नाम से गुरुवेश्वर साधना पूजन सामग्री तैयार की जा रही है, जिसमें आप पाएंगे प्राण प्रतिष्ठित अभिमंत्रित गुरु यंत्र और एक विशेष सुपारी और गणपति की माला। तो समय रहते आप गुरु साधना, गुरुवेश्वर साधना के लिए कॉल करिए। आपको आध्यात्मिक साधना सिद्धि केंद्र से पूरी जानकारी मिलेगी। आज के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। नमस्कार, प्यार भरा आशीर्वाद। अगर आपका मन आपके बस में है, नियंत्रित है, तो वो सबसे अच्छा दोस्त है। लेकिन अगर वो अनियंत्रित हो जाए तो सबसे बड़ा शत्रु हो जाता है। मन को वश में करने, पॉजिटिविटी के लिए रोज योग करिए और प्राणायाम जरूर करिए। देखिएगा आप नेगेटिविटी से बहुत दूर रहेंगे। और यही समझ लिया तो आपके लिए जुलाई महीने में सफलता का ये तुला राशि वाले लोगों के लिए सफलता का गुरु मंत्र बन जाएगा, क्योंकि तुला राशि वाले लोगों को तराजू की तरह बैलेंस चाहिए ये महीना, तो मन को कंट्रोल करना बहुत जरूरी है। नमस्कार प्रिय साथियों, मैं हूं suresh shrimali और आप देख रहे हैं तुला राशि जुलाई rashifal. आज सबसे पहले हम बात करेंगे ग्रहों के परिवर्तन की। आपको कौन सी डेट पर अलर्ट रहना चाहिए, कौन सी शुभ डेट्स हैं। प्रिय साथियों, इसके बाद बिजनेस एंड वेल्थ, जॉब और profession, family life, love life, relationship की बात करेंगे, स्टूडेंट और लर्नर की बात करेंगे, सेहत और ट्रैवल प्लान की बात करने के बाद तुला राशि वाले लोग कैसे यादगार और शानदार जुलाई बनाए, इसके होंगे विशेष उपाय। आइए प्रिय साथियों, सबसे पहले हम बात करते हैं तुला राशि के लिए जुलाई महीने में ग्रहों का परिवर्तन क्या कहता है। 2 जुलाई से बुध 9th house में मिथुन राशि में रहेंगे। 12 जुलाई से शनि 4th house में मकर राशि में आ जाएंगे, शश योग बन जाएगा। 13 जुलाई से शुक्र 9th house में मिथुन राशि में रहेंगे। 16 जुलाई से सूर्य दशम स्थान कर्क राशि में और 16 जुलाई से बुध दशम स्थान कर्क राशि में रहेंगे। उसके बाद 28 जुलाई से गुरु छठे भाव में मीन राशि में रहेंगे और वो भी वक्री।
और 31 जुलाई से बुध 11th house में सिंह राशि में आ जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आप हो, मैं, आम खास कोई भी हो सकता है। महीने में 2-4 दिन कुछ ऐसे होते हैं, आपने नोटिस किया हो तो, कि वो निराशावादी होते हैं, टेंशन डिप्रेशन होती है और काम में मन नहीं लगता है, बल्कि किसी तकलीफ में और फंस जाते हैं। यह वक्त तब होता है जब tula Rashi से चंद्रमा, जो कि मन और मस्तिष्क के स्वामी हैं, चौथे, आठवें, 12वें होते हैं तो बिगड़ जाते हैं और हमारे काम को भी बिगाड़ते हैं। ये डेट मैं आपको एडवांस में इसलिए दे रहा हूं ताकि जब ये वक्त आए तो अपना और अपनों का ख्याल आप रख सकें। इसी कड़ी में 6 और 7 जुलाई को 12वें, 14-15 जुलाई को चौथे और 23-24 जुलाई को आठवें रहेंगे, ख्याल रखिएगा। इसके अलावा प्रिय साथियों, अब शुभ डेट्स भी मेरे पास बहुत सारी है। सबसे पहले गज केसरी की बात करते हैं। 6, 7, 12, 13, 18, 19, 25, 26, 27 जुलाई को गुरु चंद्रमा का कॉम्बिनेशन गज केसरी योग बनाएगा। 13 से लेकर 15 जुलाई तक 9th house में लक्ष्मी नारायण योग रहेगा। 16 तारीख से लेकर 30 जुलाई तक कर्म स्थान में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा। उसके बाद 20, 21, 22 जुलाई को बिजनेस हाउस में चंद्रमंगल का महालक्ष्मी योग, 13 जुलाई से 4th house में शश योग और इस पूरे महीने 7th house में रोचक योग रहेगा। इतने सारे राजयोग। अब आप कर्म योग का सहारा लीजिए और अपने भाग्य को खुद जगाइए। ग्रह नक्षत्रों के अलावा आपको देवी देवता भी दे रहे हैं बड़ा आशीर्वाद। 8 जुलाई भड़ली नवमी के रूप में, 10 जुलाई देवशयनी एकादशी के रूप में, 13 जुलाई गुरु पूर्णिमा प्रारंभ होगी, 14 जुलाई को श्रावण मास प्रारंभ हो जाएंगे। मेरे प्रिय साथियों, आइए बिजनेस एंड वेल्थ से शुरुआत करते हैं। tula Rashi में एक तो योग कारक वैसे भी शनि बनते हैं, तुला लगन हो उसमें शनि आपके 5th house और फिर 4th house में रहेंगे। Iron, chemical, petrol, oil, building material, transportation, building construction, liquor, coal, properties और मैन्युफैक्चरिंग करने वाले लोगों के लिए शानदार समय, आप एंजॉय कर सकते हैं और इस काम को बहुत अच्छे ढंग से आगे बढ़ा सकते हैं। इस पूरे महीने बिजनेस हाउस में रोचक योग रहेगा, यानी एनर्जी लेवल शानदार रहेगी। सेल्स, परचेज, मार्केटिंग टेक्निक अपनाइए, सफलता का स्वाद चखेंगे। 1, 2, 18, 19, 28 और 29 जुलाई को चंद्रमा का धन भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा, जिससे यंग एंटरप्रेन्योर्स और उनके क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज आपको प्रॉफिटेबिलिटी की तरफ आगे बढ़ाएंगे। इस पूरे महीने बिजनेस हाउस में राहु मंगल का अंगारक दोष भी रहेगा, जिससे अज्ञात भय, दुश्मन कहीं आपकी इमेज को खराब करने का काम करेंगे। बिजनेस पार्टनर से कुछ तू तू मैं मैं हो सकती है, छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, उसे नजरअंदाज करना जरूरी है। बिजनेस डील में आपको बड़ा फायदा मिलेगा, जल्दीबाजी बिल्कुल नहीं करें और अपने एम्प्लॉयज को आप किसी ट्रैवल के लिए भेज सकते हैं, नए ऑर्डर और टेंडर आपको मिल सकते हैं। आगे बढ़ते हैं प्रिय साथियों, 2 से 15 जुलाई तक भाग्य स्थान में सूर्य बुध का बुधादित्य योग रहेगा, जिससे trading, freelancer, service provider, import export के काम करने वाले लोग, ब्रोकर्स के लिए बहुत शानदार समय है। बिजनेस में मेरे प्रिय साथियों, जो कुछ भी कहता हूं नोट करें। बिजनेस पे एक्सपांशन की सोच आपको जल्द ही आगे लेके जाएगी। अच्छा मुहूर्त देकर श्री गणेश कर लीजिए। अब बात करते हैं जॉब और प्रोफेशन की।
देवताओं के गुरु बृहस्पति का आशीर्वाद कर्म स्थान पर है, जिस पे आपकी स्किल, क्वालिटी, एबिलिटी डेवलप होगी, ज्ञान बढ़ेगा। वर्क प्लेस पर आपकी वर्किंग एफिशिएंसी और वर्किंग कल्चर में थोड़ा सुधार करके आपको ख्याति मिलेगी। 16 जुलाई से सूर्य कर्म स्थान में रहेंगे, जिससे प्रोफेशनल लाइफ में आपको तकलीफ दूर करने का मौका मिलेगा। गवर्नमेंट जॉब और गवर्नमेंट की तैयारी करने वाले लोगों के लिए बहुत शानदार समय। इस पूरे महीने 7th house में राहु मंगल का अंगारक दोष, कहीं ना कहीं आपको गुस्सा, अहंकार, छोटी छोटी बातों पर लड़ाई झगड़े करना, यह सब कुछ संभव है, इससे बचना होगा। वर्क प्लेस पर टाइम का प्रॉपर मैनेजमेंट का सूत्र बांध लें, वरना प्रॉब्लम आ जाएगी। हर काम को तय समय से पहले करने की कोशिश करोगे तो मजा आ जाएगा। मंगल की चौथी दृष्टि कर्म स्थान पर होने से अनएम्प्लॉयड पर्सन्स के लिए नई जगह पर नई जॉब लेकर आ रहा है ये समय। सपना जल्द पूरा होगा और आप जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। IT professional और मेडिकल फील्ड से जुड़े हुए लोग और लॉ से जुड़े हुए लोगों के लिए बहुत शानदार समय है। मेरे प्रिय साथियों, आइए अब बात करते हैं कि आगे बढ़ने से पहले मंथली वास्तु टिप की। अपने घर के पूजा घर में जहां नॉर्थ ईस्ट का कॉर्नर है, ईशान्य कोण कहते हैं, वहां पीला, हरा या हल्का गुलाबी रंग करवाना चाहिए। साथ ही पर्टिकुलर पूरी जगह को एक ही कलर में पेंट करवाएं तो आप देखिएगा आपके सपने सच होंगे और पॉजिटिविटी आपके भीतर आएगी। प्रिय साथियों, बात करते हैं फैमिली लाइफ, लव लाइफ और रिलेशनशिप की। इस पूरे महीने पति पत्नी के घर में एक तो रोचक योग रहेगा जो अच्छा है, लेकिन अंगारक दोष भी है जो बुरा है। प्रोफेशनली आगे बढ़ें, एक दूसरे से आगे बढ़ने के बारे में ना सोचें, साथ में आगे बढ़ने के बारे में सोचिए। और अगर एक दूसरे को नीचा दिखाना और खुद को परफेक्ट दिखाने की कोशिश करोगे तो ना घर के रहेंगे ना घाट के रहेंगे। लाइफ में परिवार के साथ फैसले सक्सेसफुली आगे बढ़ेंगे। 12 जुलाई से फोर्थ हाउस में शश योग रहेगा। गाड़ी चलाना सीख सकते हैं, नया को हुनर सीख सकते हैं, हुनर है उसको प्रोफेशनली आगे बढ़ा सकते हैं। आप सिंगल हैं तो अच्छा कंपेनियन और साथी मिलने के पूरे चांसेस हैं। क्रश, इन्फैचुएशन, प्यार, इश्क और मोहब्बत आपकी आगे बढ़ेगी। इस पूरे महीने शुभ और मांगलिक कार्यों का योग बनना। इस पूरे महीने यात्राएं करने का अवसर मिलेंगे। इस पूरे महीने सप्तम भाव में राहु मंगल का अंगारक दोष आपको क्रोध देगा। परिवार में कहीं के जलन और ईर्ष्या तीसरे व्यक्ति के झगड़े की वजह बन सकता है, इसलिए शुभ और मांगलिक कार्य करते रहें। हमेशा सुबह शाम कपूर और गूगल की धूप को आप अपने पूरे घर में घुमाइए तो आपकी नेगेटिविटी दूर हो जाएगी। प्रिय साथियों, अब बात करते हैं स्टूडेंट और लर्नर की। 1, 2, 6, 7 और 28, 29 जुलाई को चंद्रमा का पढ़ाई के घर से षडाष्टक दोष रहेगा। एंट्रेंस एग्जाम है, वाइवा है, इंटरव्यू कहीं अप्लाई करना है, फॉर्म भरना है या वीजा के लिए कहीं अप्लाई करना है तो आप कुछ गड़बड़ हो सकती है, समस्या आ सकती है, ध्यान रखना पड़ेगा। पंचम भाव में शश योग और 12 जुलाई से फोर्थ हाउस में शश योग बनाएगा, जिससे IT profession, higher education, law और मेडिकल के स्टूडेंट के लिए अच्छा समय। आपके प्रोजेक्ट, टास्क, एजेंडा पूरे हो, इसके लिए आपको एक्सपीरियंस लोगों से जरूर मिलना चाहिए।
शिक्षा कारक देवताओं के गुरु बृहस्पति का छठे भाव में बैठना, टीचर, कोच, मेंटोर से सलाह लीजिए और अपनी जो शक्ति है उसे पॉजिटिव तरफ लेके जाइए। आप प्राइवेट इंस्टीट्यूट में अगर पढ़ना चाहते हैं तो अच्छा रहेगा। पैसों की कोई भी तकलीफ अगर पेरेंट्स को है तो वो दूर हो जाएगी। हेल्थ और ट्रैवल की बात करते हैं। इस महीने 3 बार पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ में यात्राएं करने का अवसर मिलेंगे। 11 जुलाई तक छठे भाव में पाप कर्तरी दोष रहेगा। आपको ब्लड की प्रॉब्लम, ब्लड सर्कुलेशन की प्रॉब्लम हो सकती है, शरीर में दर्द हो सकता है, एलर्जी प्रॉब्लम होगी, ध्यान रखना पड़ेगा। 6, 7, 14, 15 जुलाई को चंद्रमा का अष्टम भाव से नवम पंचम राजयोग रहेगा। आप फुल बॉडी चेकअप करवाएं और ऐसा कुछ करिए कि आप हष्ट पुष्ट रह सकें। पहले फिट रहेंगे फिर हिट बनेंगे। प्रिय साथियों, अब कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं जुलाई महीने में भूल कर भी क्या नहीं करें। दक्षिण दिशा की ओर मुंह करके पूजा आराधना न करें। यथासंभव काले रंग का उपयोग कम से कम करें मंगलवार को, बाकी दिन कर सकते हैं। रिश्ते नातों और दोस्ती में कहीं ना कहीं आपका तू तू मैं मैं होने वाली इस अहंकार से आपको बचना पड़ेगा। प्रिय साथियों, आइए अब कार्यक्रम के अंत में बात करते हैं कि तुला राशि वाले लोग यादगार और शानदार जुलाई कैसे बनाएं। इसके लिए विशेष उपाय। 10 जुलाई देवशयनी एकादशी है। आपका स्वास्थ्य खराब रहता है, इलाज कराकर थक गए हैं तो आप 1.25 किलो 7 प्रकार का अनाज और वस्त्र दान करें, पानी का दान करें। 13 जुलाई गुरु पूर्णिमा पर गुरु दीक्षा प्राप्त करें। गुरु कीजिए 10 पांचा, जब तक मिले न सांचा। गुरुवार को सफेद पुष्प अर्पित करते हुए गुड़ का भोग लगाएं। साबुत मूंग मंदिर में दान करें और 12 वर्ष से कम छोटी कन्याओं को चरण स्पर्श करके उनका आशीर्वाद दें और आर्टिफिशियल डायमंड ज्वेलरी का दान कर सकते हैं गरीब लोगों में। इस दिन दीक्षा प्राप्त करना शुभ रहेगा। 14 जुलाई श्रावण मास प्रारंभ हो रहे हैं। शिवलिंग पर बिल्वपत्र, धतूरा, भांग आदि चढ़ाएं। सोमवार को रुद्राभिषेक करें और करवाएं। 21 बिल्वपत्र जरूर अर्पित करें और शिव के पंचाक्षरी मंत्र ओम नमः शिवाय का जाप करें। 18 जुलाई नागपंचमी पर नागपंचमी से एक रात पहले सोते समय अपने तकिए के नीचे थोड़ा सा जौ रखें। प्रातःकाल उठकर पक्षियों को डाल दीजिए, पुण्य मिलेगा। 28 जुलाई हरियाली अमावस्या पर खूब पेड़ पौधे लगाएं और इस दिन शिव मंदिर में पूजा अर्चना करना शुभ रहेगा। इसके साथ ही गरीब बालिकाओं को मीठी चीजें दान करें, स्टडी मटेरियल डोनेट करना शुभ रहेगा। मेरे प्रिय साथियों, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और व्यस्त रहिए। तुला राशि वाले दर्शकों, आप मुझसे पर्सनली मिल भी सकते हैं या टेलीफोनिक अपॉइंटमेंट और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग अपॉइंटमेंट के द्वारा भी जुड़ सकते हैं। आज के लिए इतना ही। प्यार भरा नमस्कार और बहुत बहुत आशीर्वाद।